हेलो फ्रेंड्स आज हम फिर से आ गए हैं एक नया फैब्रिक पिंटिंग का वीडियो लेगा तो आप लोग वीडियो को देखिए इन तक चैनल में लाइक और सब्सक्राइब बहुत ही कम हो रहे हैं तो थोड़ा आप सो इसको सब्सक्राइब कीजिए लाइक कर दिजिए मेर अच्छा ने लगे तो मत किजिए लेकिन एंट तक देखिए वीडियो को इंजा कीजिए और सब्सक्राइब कर दिजिए मेरे चैनल को क्योंकि मैं आर्ट रिलेटेड पेंटिंग रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं तो आप लोग इंजा कीजिए और एंट तक और मेरे सब बने रही है और बेल रिक्राइब को भी प्रेस कर लीजिए क्योंकि मैं जब भी कोई वीडियो लाओंगा आप सबको पहले से नोटिफिक्शन में जाएगा थैंक्स प्रेंट तो चलिए फ्रेंट्स पहले हम कपड़े को इस बॉर्ड में लगा लेते हैं पिछला दिन मैंने दिखाया था दिवार में कैसे कपड़ फैब्रिक पेंटिंग करेंगे मतलब कपड़ा जो है दिवार में कैसे टांग के करेंगे आज हम बॉर्ड में दिखाएंगे तो पहले हम ड्राइंग कर लेते हैं ग्लास मार्कर से हम मैंने ड्राइंग कर लिया है अब लोग चाहें तो कोई भी ड्राइंग को कार्बन पेपर में छापके भी कर सकते हैं जैसे फैब्रिक प्रेंटिंग होदा है सब कोई ड्राइंग तो नहीं कर सकता है तो अब लोग आसाइनी से क कोई भी ड्राइंग छाप के भू कर सकते हैं तो मेरा ड्राइंग अभी देखिए यह कॉम्प्लीट हो गया अभी हम क्या करेंगे इसमें ब्लैक फैब्रिक से ब्लैक कलर से आउटलाइनिंग कर लेंगे क्योंकि आज भी हम फिर से स्प्रे पिंटिंग करेंगे तो spray printing में जब हम spray करेंगे कलग तो painting ढग जाता है तो हमें फिर drawing बनाने में दिक्कत होगा इसलिए हम पहले थोड़ा black से outlining कर लेंगे और अभी मेरा देखिया outlining complete हो गया और अभी हम spray painting करेंगे ये spray के बारे में मैंने पिछला वीडियो में बताया था अब लोग चाहे तो जाके देख लीजिए मैं लिंक description में दे दूँगा ये कुछ नहीं है एक लगड़ी का टुक्रा है और उसमें एक टो रिफिल और एक टो paint लगा हुआ है जो मैंने cello tape से चिपका लिया है तो ये और detail में अब लोग को जाना है तो मेरा पिछले वीडियो जाके देख लीजिए ये poster color का एक टो बोटल है इसमें हम fabric घोल लेंगे और spray painting करेंगे ये पाइप उसका अंदर जाएगा और मुह से हभाब लोग करना है ब पॉस्टर कलर का खाली बोटल है तो पॉस्टर का खाली बोटल में देखिए हम ये color ले लिए और इसमें हम थोड़ा medium मिला के थोड़ा color को बदला कर लेंगे अभी क्या करना है ये spray को इसका अंदर डाल के और हम कैसे पकड़ रहे हैं थोड़ा देखिए ऐसे करके उसको पकड़ लीजिए और फिर क्या करना है मूँ से हवा फ्लो करना है देखिए हम कैसे कर रहे हैं कि यसके बढ़ा हैं पत्सक्राओन आपक पर फिर को बड़ाई बदल अपक पर दोड़ा देखिए और इसमें पर दखिए बदला कि शव अब ही जहाँ जहाँ जो जो कलर चाहिए वहाँ वहाँ वह कलर हम स्प्रे कर लिए और उसके बाद हम इसमें वाइट से आउर लाइनिंग कर लिए जो मैंने पहले ब्लैक से आउट लाइन किया था वो शरिफ मुझे मतब कलर ढगने जाए इसलिए कीये थे अभी हम इसको वाइट से आउटलाइनिंग किये और जहाँ जहाँ जो कलर हम मुझे कर चाहिए था वहाँ स्प्रेश से कलर कर लिए तो अब लोग करके देखिए इसमें फिनिसिंग बहुत अच्छा आता है बहुत ही खुब्सूरत लूक आता है जैसे मैंने और भी वीडियो एक टो अपलोड किया है स्प्रेश पेंटिंग से फैब्रिक वाला वह मैं डेस्क्रिश्म में लिंक दे दूंगा आप लोग चाहिए तो जाके देख सकता है बहुत ही खुब्सूरत लूक आता है इसमें और आप लोग मेरे वीडियो को जुरूर लाइक कीजिए अच्छा लगे तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब के लिजिए मैं आर्ट रिलेटेड पेंटिंग रिलेटेड वीडियो ऐसे ही लाता रहता हूं तो थोड़ा से मुझे सपोर्ट कीजिए मेला चैनल तो भीउज आ रहे हैं लेकिन लाइक बहुत ही कमा रह दिए थैंक्स दोस्तों वीडियो के इन तक देखिए और निजय कीजिए हुआ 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 है हुआ हुआ है